भारत का कद वैश्विक स्तर पर उस मुकाम पर पहुंच चुका है जहां से भारत को हटा पाना या गिरा पाना बड़े बड़े देशों की बस में भी नहीं रहा, क्योंकि आज भारत की एक हाँ और एक ना के काफ़ी मायने हैं, जो दुश्मन देश गांठ बांध चुके हैं और दोस्त देश भी समझ चुके हैं, क्योंकि आने वाला भविष्य भारत के इर्द गिर्द ही घूमने वाला है, जो दुनिया भी इसको समझ चुकी है। बता दें कि जब से सरकार बदली है तब से पुरानी जो भी दूसरी सरकारों का हिसाब किताब है उसे पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया है, जिसमें स्वदेशी निर्माण बढ़ाने और आयात को कम करने पर जोर दिया जा रहा है ताकि डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को बढ़ावा दिया जा सके। वहीं आपको याद होगा पाँच से छः साल पीछे जाएं तो आपको तो आप कोई भी फ़ोन उठाकर देखेंगे तो वो आपको चाइनीज़ ही देखने को मिलेंगे, क्योंकि वो बहुत कम दामों पर लोगों को ज़्यादा फीचर्स दे जाया करते थे। और इसी की काट निकालने के लिए और भारतीय मार्केट को बचाने के लिए भारत ने 2017 में 10 percent custom duty information technology के कुछ प्रोडक्ट्स पर लगाई थी और ऐसा करते ही भारत के डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग में नई जान फूंकने का काम किया था, जिससे चाइनीज प्रोडक्ट्स को भारत के देशी प्रोडक्ट्स टक्कर देने में कई कदम आगे निकलते हुए दिखाई दिए हैं। और यही बात यूरोपियन यूनियन को हजम नहीं हुई, क्योंकि ये 10 प्रतिशत की कस्टम ड्यूटी सिर्फ चीन को ही नहीं बल्कि यूरोपियन यूनियन के सभी देशों को लग रही थी, जिसकी वजह से ये देश भारत को घसीट कर WTO में ले गए, जिसमें यूरोपियन यूनियन तो पहले से ही था, उसका साथ देने के लिए चीन और थाईलैंड भी हो लिए। मतलब इनको भारत का आत्मनिर्भर बनना हजम नहीं हो रहा था। जैसा कि हमने कहा कि भारत पहले जैसा नहीं रहा, तो जब केस बनी गया तो भारत ने उसी कस्टम ड्यूटी को 10 से बढ़ाकर 20 प्रतिशत कर दिया। मतलब यूरोपियन यूनियन का हाथ पांव मारने का कोई भी फायदा नहीं हुआ, क्योंकि भारत को समय और मुनाफा दोनों ही मिलने लगे थे। बता दें कि यूरोपियन यूनियन अभी इतना उछल इसलिए भी रहा है क्योंकि भारत ने 26 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी Agreement साइन किया था, जिसके तहत इंफॉर्मेशन के प्रोडक्ट्स जैसे computer, telecom equipment, semiconductor, scientific equipment, इन पर किसी भी प्रकार का कोई टैरिफ या कस्टम ड्यूटी नहीं लगाई जा सकती है और इन पर free trade होना चाहिए। लेकिन भारत ने यूरोपियन यूनियन के इस तर्क पे कहा है कि जब ये Agreement हुआ था तब मोबाइल फ़ोन जैसा कोई भी शब्द इसमें इस्तेमाल नहीं किया गया था, तो भारत ने कहा कि हम इस Agreement को नहीं मानेंगे। मतलब यहाँ भारत ने उनतीस देशों को करारा जवाब देते हुए कह दिया कि हम अपनी कस्टम ड्यूटी जारी रखेंगे। और भारत के ऐसा करने की देरी थी कि यूरोपियन यूनियन अपना आपा ही खो बैठा और तभी WTO ने भी अपना बड़ा फैसला दे दिया, जिसमें यह फैसला भारत के खिलाफ जाता दिखाई दिया, जिससे यूरोपियन यूनियन के खेमे में आतिशबाजी होने लगी। लेकिन यहाँ भारत ने बड़ा खेल करते हुए उनतीस देशों को बड़ा झटका दे दिया। दरअसल जब भारत के पक्ष में फैसला नहीं आया तो भारत एपेलेट बॉडी चला गया और वहां से अपने केस को आगे बढ़ाएगा। मतलब यहाँ ये हुआ कि अगर किसी देश को लगता है कि फैसला उनके खिलाफ हुआ या फिर वह इस फैसले से सहमत नहीं है, तो वह दूसरी बॉडी यानी कि एपेलेट बॉडी में अप्लाई कर सकता है। और जब तक ये केस जस का तस बना रहता है तब तक भारत को कस्टम ड्यूटी हटाने की कोई आवश्यकता नहीं है। और यहाँ खास बात तो यह है कि अभी तक एपेलेट बॉडी में किसी भी जज की नियुक्ति नहीं हुई है। मतलब जब तक कोई जज नहीं आता है और फैसला नहीं सुनाता है, भारत केस हारते हुए भी जीतता हुआ दिखाई दे रहा है।
यहाँ भारत ने बड़ी चतुराई से उन देशों के मुंह में दही जमा दिया है जो भारत से ही खाने की फिराक में थे। वहीं जब यूरोपियन यूनियन की दाल नहीं गली तो उसने भारत से ही समझौता करने की सोची, तो भारत ने भी प्रस्ताव दे दिया जिसमें यूरोपियन यूनियन और भारत के बीच free trade को आगे बढ़ाया जाएगा। आपने देखा कैसे भारत ने एक हारी बाजी को जीतते हुए एक बड़े समझौते को करने के लिए अपना बड़ा दाव चल दिया है, जिससे भारत चीन को तो बैकफुट पर ला ही चुका है, वहीं थाईलैंड को भी दो कड़वे घूंट पिला दिए हैं। और ये है भारत की असली ताकत, जिसका तोड़ ताकत और विकसित देशों के पास भी नहीं है।